दोस्ट विल्कम बैक टू मेरे कल्यूने क्लासेज, मैं MSLA and you are watching मेरे कल्यूने क्लासेज आज के इस वीडियो में में लेकर गया हूँ आपके लिए चार ऐसे वर्ट्स जिनको दो तरह से प्रोनाउंस किया जाता है वो आपको लगता है जैसे कि उसका प्रनंसियेशन एक ही होना चाहिए लेकिन उसके दो प्रनंसियेशन होते हैं और दो प्रनंसियेशन होते क्यूं है उसके दो उच्चरन होते क्यूं है ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ आपको ये पता होगा कि एक अंग्रेजी शब्द की कई-कई हिंदिया होती है और कई-कई हिंदियों की एक अंग्रेजी शब्द भी हुआ करती है ये आपको पता होगा तो वैसे ही अंग्रेजी में बहुत सारे ऐसे शब्द हैं जिनकी एक अंग्रेजी वर्ड एक अंग्रेजी वर्ड की लगभग दो दो तीन तीन चार चार हिंदी अर्थ हुआ करते हैं तो जब हम प्रोनाउंस करते हैं उस शब्द को या उन शब्दों को तो हमें ये पता नहीं चल पाता है कि किस हिंदी की बात कर रहा है चलिए जैसे कि एक उदारन मैं आपको बताता हूँ बैट बैट का मतलब बल्ला भी होता है चमगादर भी होता है बल्ले बाजी करना भी होता है परीसद भी होता है तो जब मैं बैट कहूंगा सिर्फ तो मेरे सामने वाला जो वेक्ती होगा जो बंदा होगा वो सोच में पर जाएगा कि किस बैट की बात कर रहा है वो situation को देखेगा कि भाई किस situation की बात कर रहा है वो बल्ले की बात कर रहा है चमगादर की बात कर रहा है या फिर परीसद या बल्ले बाजी करने की बात कर रहा है तो ऐसे situation में लोग चक्रिया जाते हैं और लोग ठीक से समझ नहीं पाते हैं कि किसकी बात हुई है तो ऐसे ही मैं कुछ बिद्वानों का ये मानना था कि जिस अंग्रेजी शब्द के 2, 4, 5 हिंदी अर्थ हैं उनको हम pronunciation में थोरा सा difference कर दें यानि थोरा सा फर्ग कर दें ताकि लोगों को अच्छे ढंग से समझ में जाए ऐसे ही मैं कुछ आपके लिए 4 वर्ट्स लाया हूँ और उन 4 शब्दों का हम उचरन दो तरीकों से करते हैं और जब हम तरीके बदलते हैं ना उचरन करनेगे तो उसके अर्थ भी बदल जाते हैं और अर्थ किस प्रकार बदलते हैं ये मैं आपको इसमें बताने वा i-n-u-t-e को आप माइन्यूट भी पर सकते हो माइन्यूट कप पर होगे जब इसका मतलब सुक्ष्म हो। आपको ये बताना हो कि कोई चीज बहुत ही सुक्ष्म है तो आप वहां पर मिनट नहीं बोलोगे उस मिनट को आप माइन्यूट बोलोगे और जब आप माइनूट तो इसका मतलब होगा कि भाई आप मिनट की बात नहीं कर रहे हो, आप तो सुक्षम की बात कर रहे हो, तो ऐसे ही इस वर्ड को हम दो तरह से प्रनाॉंस करते हैं, मिनट और माइनिट, तो आपको ये बास समझ में आ गई होगी, कि मिनट कहते हैं तो घरी का मिनट और है लेकिन इसको हम pronounce दो तरीकों से किये हमने दो तरीके से क्यों किया ये दरशाने के लिए कि अगर हम minute कहेंगे तो इसका मतलब सुक्ष्म हो जाएगा और minute कहेंगे तो इसका मतलब minute होगा दूसरा वर जो है वो है live ये तो आप बॉलल लगते हो लेकिन उसको लइब ये परोगे लेकिन वही जीवित रहने का रहने की लिव होता है क्यों फिर से आपको एक बर बता दूं कि जब रहना का अर्थ आपको देना हो private IVE को आप लिव परोगे लेकिन जब जीवित रहने का बोद हो या यूटूब या क्रिकेट इत्यादी एस्पोर्ट्स वाले लिव की बात हो तो वो लिव नहीं है वो लाइब है तीसरा वड़ है बियर बियर इसको बियर भी परते हैं और बियर भी परते हैं तो जब कभी भी भालू या रिच को दर्शाना हो यानि भालू या रिच अगर इसका हिंदी अर्थ दिया हो तो वहाँ पर आप बियर को बियर ही परोगे इसे बियर को बियर ही परोगे जब इसका अर्थ भालू या रिच दिया हो लेकिन जब सहना या बरदास्त करने के सेंस इसमें हो तो इसे बीर न परके इसे बेर पर होगे इसको बीर नहीं इसको बेर पर होगे अब क्यूं क्यूंकि जब आप बेर कहते हो ना जब कहोगे बेर तो लोगों को ये समझ आ जाएगी कि भाई आप सहने या बरदाश करने की बात कर रहे हो और अगर आप बीर बोलते हो तो इसका मतलब है कि ये rich या भालू की बात कर रहा है लेकिन कुछ बिद्वानों का ये मानना है कुछ लेखकों का ये मानना है कि ये सिर्फ bear है अब जिस रूप में भी रहे भालू के रूप में रहे या reach के रूप में रहे, सहना के रूप में हो या बरदास्ट करना के रूप में हो ये bear ही है, लेकिन इन बातों से बाकी के writer संतुष्ट नहीं है वो satisfied नहीं है, इसलिए आपको जब कभी भी भालू या reach काबूद करना हो तो आप bear कहोगे इसको, और अगर सहना या बरदास्ट करने का रर्थ लेना हो तो आप bear कहोगे, आज का last word जो है, वो है read read, जिसका मतलब होता है पढ़ना लेकिन जैसे ही ये read v2 और v3 में जाता है, इसको हम read पढ़ना चुरू करते हैं, red या फिर red, red भी पढ़ सकते हो कुछ लेखा कमाना है red, और कुछ कमाना है red, लेकिन इसको read नहीं पढ़ सकते हो, कब जब ये v2 और v3 के रूप में हो, यानि जब ये पढ़ा, पढ़ा था, पढ़ी थी, पढ़े थे, पढ़ता था, इत्यादी जैसा जब अर्थ ये देना हो, या इसको दिखाना हो, तो आप वहाँ पर red पर होगे, read नहीं पर होगे, जब आप read कहोगे, तो इसका मतलब होगा परना, यानि आप v1 के रूप में यूज़ कर रहे हो, वर्ब का first form के रूप में यूज़ कर रहे हो, लेकिन जैसे हैं आप उसको red पर होगे, तो इसका मतलब हो जाएगा कि आप उस word का प्रयोग v2 या v3 के रूप में कर रहे हो, तो ये चार ऐसे words थे हैं, जो बहुत important थे हम सब के लिए जानना, क्यूंकि इनके दो pronunciation है, और जब हम pronunciation बदलते हैं, तो अर्थ भी बदल जाते हैं, तो ये वीडियो आपको कैसी लगी, या ये words की जानकारी लेकर कि आपको कैसा लगा, ये comment box में बताना मत भूलना, और आपको और क्या चाहिए, और किस परकार की वीडियो चाहिए, ये भी बताना ना भूलना, क्योंकि मैं हफते में लगभग दो वीडियो कमेंट पर जरूर बनाता हूँ, और आपके comment जरूर पूरे होंगे, ये मेरा वादा है, वैसे लोग कहते हैं कि वादे तो तूड जाते हैं, पर MSALY के वादे कभी नहीं तूडते, जो एक बार commitment कर लिया, वो कर लिया, उसके बाद किसी की नहीं सुनता, ये डायलोग आप लोगोंने सुना होगा, डायलोग वाईलोग को छोड़िये, इन सारे शब्दों को आप अच्छे तरीके से देख लेजिए, और याद कर लेजिए, and after that अपनी language में भी इनका इस्तेमाल करे, और जब कभी भी कोई बेक्ती इसका pronunciation दो ढंग से करे, तो किस ढंग से वो कर रहा है ये तो आप सुनहीं लोगे, और उसके according आप ये भी पता कर लोगे कि भाई इसका अर्थ क्या होना चाहिए, कोई minute बोलेगा तो समझ जाना कि सुक्षम की बात कर रहा है, minute बोलेगा तो घरी वाली minute की बात कर रहा है, live बोलेगा तो जीवित रहने या live वाले की बात कर रहा है, और live बोलेगा तो रहने की बात कर रहा है, so pronunciation पर ध्यान दना बहुत जरूरी होता है, तो ये थी आज की एक ऐसी वीडियो जो हम सब के लिए महुत ही important थी, most important थी, so dear students, मैं फिर से मिल रहा हूँ, आपके लिए next वीडियो में तुरंत मिलूंगा, तब तक लिए have a good day, have a nice day.